भारत में 2016 में हुई सड़क दुर्खटनों की संख्या लगभग 5 लाग थी और आंकड़ों के अनुसार देश में कुल जितने भी सड़क दुर्खटनाई होती हैं उन में से 30 प्रतिशत दुर्खटनाई राश्टिये राजमार्गों पर होती हैं इन सड़क दुर्खटनाओं का एक कारण रोड इंजिनिरिंग है इसके अलावा सड़क तुर्खटनाओं के और भी कई कारण है जैसे गाड़ी तेश चलाना, खराब तरीके से गाड़ी चलाना, हेलमेट ना पहनना, नशा करके गाड़ी चलाना, खराब मौसम, सीट बेल्ट ना पहनना अगर सड़क की इंजिनेरिंग में दूश होता है, तो इससे कई बार ब्लेक स्पॉर्ट्स पैदा हो जाते हैं NHAI ने एक्सिडेंट ब्लेक स्पॉर्ट्स को पूरी तरह से समाप्त करने के लिए कई ठोस कदम उठाए है परियूजना इस्तर पर सड़क स्वरक्षादिकारियों को नियुक्त किया, शेत्रिये अधिकारियों को सशक्त किया ताकि वो अपनी तरफ से ही कारियों को मंजूरी दे कर उन्हें लागू कर सकें इसके अलावा कई शॉर्ट टर्म और लॉंग टर्म मेजरमेंट्स भी लिए गए शॉर्ट टर्म मेजरमेंट्स सभी पूरे हो चुके हैं जैसे कि ट्रैफिक सिगनल ठीक करना, साइन बोर्ड लगाना या फिर रोड की मार्किंग करना वगएरा तो वहीं लॉंग टर्म मेजरमेंट्स अभी प्रक्रिया में हैं जैसे कि अंडरपास, फ्लाइ ओवर, टनल या फिर रेलवे ओवर ब्रिज बनवाना अब तक सड़क परिवहन और राजमार्क मंत्राले ने 21 राजियों में 789 ब्लेक स्पॉर्स की पहचान की है जिन में से 195 ब्लेक स्पॉर्स को समाप्त कर दिया गया है 160 पर कारिप्रगती पर है जिन जगों पे ब्लेक स्पॉर्स को सुधारा गया है उन जगों पर दुर्खटनाएं अब ना के बराबर होती है सरकार का ये लक्ष है कि 2020 तक इन दुर्खटनाओं में 50 प्रचिशत कमी आ जाए सड़क सुरक्षा के लिए सरकार ने और भी कई कदम उठाए है जैसे कि ट्रग ड्राइवर्स की आँखों की जांच के लिए मुफ्त शिविर आयोजित करना और जिन की दृष्टी सही नहीं पाई गई उन्हें मुफ्त चश्मे भी दिये गए अपने देश के नागरिकों के लिए सरक सुरक्षा सुनिष्चित करना मजूदा सरकार के लिए एहम है और जिस तेदी से इन एक्सिडेंट्स ब्लैक स्पॉर्स को सुधारा जा रहा है इसमें कोई शक नहीं कि हर जिन्दगी को बचाने के लिए सरकार ने जी जान लगा दी है प्रगती की नई कती साफनियत और सही विकास